हेलो प्रेंट्स वेल्कम बैक टो माई चैनल इन प्रिया कोकिंग रेसिपी तो आज मैं आप लोगों के शाथ शेयर करने वाली हूँ दही बड़ा की रेसिपी तो चलिए दोस्तों मैं आज आप लोगों को दिखाती हूँ कि मेरे दही बड़ा कितने सॉफ्ट बने हैं तो पहले मैंने यहां पर बिना चिलके वाली उड़त की डाल ली है मैंने यहां उड़त की डाल 200 ग्राम ली है इसे हमें लगबग 12 गंटे तक पुलने के लिए छोड़ना है तो मैंने यहां एक कटोरी में भर कर पानी लिया है और इसमें मैंने उड़त का डाल रख दिया है इस कि अभट दाल हमारा बूल चुका है तो अब हम इसने से पानी को ऑचेशी से धोलेंगे यहल्के हाथों से यह मसलते हुए अच्छे से धोलेना है और हमें। पानी को ट्रेशी cause कर लेना है ग्याै देखें यौन साफ मैं दाल साफ हो चुका है पर मैंने थोरा से पानी कि और अब मैंने इसके धकन को बंद कर लिया है और अब मिक्सी ओन करके इसे ग्राइंड कर लेंगे ग्राइंड करने के बाद हम इसके धकन को हटा कर एक बारी देख लेंगे तो यहां पे हमारा fine paste ready हो चुका है दोस्तों आप देख सकते हैं बड़ा के लिए यह पेस्ट काफी अच्छे तरीके से रेडी हो चुका है तो अब हम इसे मिक्सी जार में से निकाल कर एक कटोड़ी में रख लेंगे तो यहां पर हमारे साड़े दाल पिस चुके हैं तो अब हम इसके आगे की प्रोसिस की तरफ बढ़ते हैं तो जब से पहले मैंने या फाइनली चॉप एक टे डाल को बड़े बरतल में रख लिया है और इसके बाद हम इसमें अजवाएन एड्ड कर लेंगे मारी मिर्ट भी अद्र्प भी एड्ग कर लेंगे तो कि हाफ टी स्पून बेकिंग सटा एड़र किया है और यहां पे मैंने हाफ टीस को हल्दी पाउडर एड़ किया है इसके बाद हम इसमें स्वादानुसार नमक एड़ कर लेंगे और अब हम इसे अच्छे तरीके से मिलाएंगे यानि इसको अच्छे से फेटेंगे इसे हमें तब तक फेटे रहना है जब तक यह फ्लफी न हो ज हमारा काफी सॉप्ट हो और स्पंजी हो यह हमारा बड़ा बनाने का सीक्रेट होता है तो आप देख सकते हैं दोस्तों बड़ा बनाने के लिए हमारा दाल कितना फ्लपी हो चुका है तो इसको हम एक बारी चेक कर लेंगे तो आपको मैं दिखाती हूँ कि मैं इसे कैसे चेक तो अब मालाए के प्रोसेस पहुंआगे तो सबसे पहले ने इक हुआ मैंने को गर्म होने के लिए है रिफाइन और यूजिस करेंगे लिप 1 जादा यूज। कि हमें बड़ा बनाना है तेल जब गर्म हो जाएगा तो हम बड़ा को हाथों में लेकर छोटा छोटा चोटा अकार में उसे तेल में रखेंगे आप चाहें तो चम्मच से भी रख सकते हैं अगर आपको हाथ से बनाने में दिक्कत है तो पर मैं यहाँ हाथ्सों से ही बना रही होगा, आप देख सकते हैं दोस्तों. आप चाहे तो इसमें और भी बड़ा एड़ कर सकते हैं पर मैंने पान से छेष ही अन्च के हैं ताकि हमीं बनाने में आसानी हो। और इसे हमें लगबक light brown होने तक fry करना है ताकि ये अंदर से अच्छे से पप जाए तो आप देख सकते हैं दोस्तो हमारा बड़ा ready हो चुका है तो अब हम इसे निकाल लेंगे इसे हमें direct plate में नहीं रखना है इसे हम पानी में रखेंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाए औ मिला फारा नहीं लगबक दो मिन टेंट के बाद हम इसे हलके हाथों से दबाखर इसमें से पानी को drain out कर लेंगे अधर जोड से हमें इसे नहीं प्रेस करना है नहीं तो ये टूत सकता है क्योंकि काफे spongy होता है तो इसी प्रॉसेस के साथ हमें सारे बड़े को ready करना है बीक से ड्रैन अउट करें प्लेट में रखना है तो अब मैंने यह 1 kg गभाल। दोस्तों कितना धार है इस स्टेड में हम अध्यक को इसमें रख सकते हैं विशे से को पहले मिखसी जार में रखेंगे एक बार में सारे दहि के नहीं है सकते क्योंकि कि हम इसमें पानी वी आड़ करेंगे तो यहां पे मैंने एक कप पानी एड़ किया है और इसे बंध करके मैंने तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहां पे हमारा दही का फाइन घोल रेडी हो चुका है घोल बनाने का एक फाइदा होता है कि जब हम बड़ा को दही में एड़ करते हैं तो यह दही के साथ अच्छे से अबसॉर्ब हो जाता है तो यहां पे हमारा सूप के हुआ बड़ा भी रेडी है और यहां दही भी रेडी है तो चलिए दोस्तों हम इसको एक साथ मिक्स कर लेते हैं तो सबसे पहले मैंने यहां एक बड़ा सा बड़तन लिया है तो इसमें हम जब से पहले पॉस्ट लेयर दही का रखेंगे नहीं रखने के बाद हम इसमें बढ़ा को एड़ करेंगे तो इसके बाद हम फिर से बढ़ा है और इस लेयर के बाद हम फिर से एक बारे जहां पर बढ़ा एड़ कर लेंगे और बड़ा एड़ करने के बाद हम यहां फिर से दही को एड़ कर लेंगे तो यह हमारा लास्ट लेयर है तो यहां पर हम फिर से एक बाद बड़ा को एड़ करेंगे और यहां मैंने सारे दही को एड़ कर लिया है तो देखे दोस्तों दही और बड़ा एक साथ मिल चुका है तो अब हम इसे तीन से चार गंटा के लिए रख देंगे ताकि यह अच्छे से मिल जाए चार गंटे कंप्लीट होने के बाद देखे दोस्तों दही बड़ा में दही और बड़ा कितना अच्छे तरीके से मिक्स हो चुका है यहां पर आपने देखा ना कि छोटे छोटे पोर्स आ चुके हैं इसका मतलब है कि दही और बड़ा अच्छे से मिक्स हो चुका है तो अब मैं इसे प्लेट में सर्फ कर लेती हूँ मैंने यहाँ प्लेट में इसे रखना स्टार्ट कर दिया है अगर आप कम दही पसंद करते हैं तो आप इतना ही रखे और अगर आप ज्यादा दही पसंद करते हैं तो उपर से और भी दही आड़ कर सकते हैं करें मैंने दही अड़ किया है उपर से are a में इसके बाद मैंने यहां पर घड़ी रखी है और कर चिल लिया और यहां किल लिया और जह दही इबात लिए सबसे फेमस चलि आ तो मैंने यहां इमली की खटी मीटी चटनी को भी आड़ किया है। इमली की खटी मीटी चटनी की रिस्पी में आप लोगो अपने नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। तो आप मेरे साथ इसी तरह connected रहें दोस्तों। और इसके बाद मैंने यहाँ पे चाट मसाला डालने से दही वरा का टेस्ट एक्दम बढ़िया आता है और सबसे लास्ट में मैंने यहाँ पे कटा हूँ हडा धनिया को ऐड़ किया है तो यह एक्दम सर्फ करने के लिए रेडी हो चुकिए है दोस्तूं यह देखिए दोस्तों यह दिखने में कितनी टेस्टी और लाजवाब लग रही है तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मिझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और अपने घर पे एक बार जरूर ट्राइ करें तो जालतर लोग इसे होली में बनाते हैं इसल कितना जल्दी तोट जाता है तो यहां पर यह बहुत ही ज्यादा सॉप्ट टेस्टी तहिवारा बना है तो आप अपने घर पे इसे एक बार जरूर ट्राइ करें और होली में तो इसे एक बार जरूर बना तो कैसी लगी आपको मेरी वीडियो आप मुझे कमेंट बॉक्स मे जरूर बताए और अगर आप मेरी चैनल पर नए है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी अच्छी अच्छी वीडियो आप तक जल से जल पहुंच सकें थैंक्यू